एक मूर्ति इन दिनों उत्तर प्रदेश से Haryana तक चर्चा का विषय बनी हुई है। मूर्ति के मामले में हांसी CIA 2 के इंचार्ज सहित 8 पुलिस कर्मचारियों को तुरंत प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। ये पूरा मामला कथित प्राचीन मूर्ति को कब्जे में लेकर उसे मालखाने में जमा करवाने की जगह उसके 8 बिस्किट बनवाने से जुड़ा हुआ है। दरअसल यूपी के रहने वाले बबलू ने एडीजीपी श्रीकांत जाधव को 15 मार्च को शिकायत दर्ज कराई थी कि उसे अपने खेतों में एक मूर्ति मिली थी, जिसकी जांच के लिए वो अपने जानकार के साथ हिसार आया था। हांसी CIA-2 ने उसे बस स्टैंड से पकड़ लिया और मूर्ति को अपने कब्जे में ले लिया। बाद में मूर्ति के बारे में पूछने पर उसे नकली बताकर उसे भगा दिया। उस मूर्ति का धारा 102 के तहत कब्जा पुलिस ने दर्शाया गया था, लेकिन उसे माल खाने में जमा नहीं करवाया गया, बल्कि मेल्ट करके बिस्किट बनवा दिए गए। मूर्ति जांचने के बाद विवेक ने बताया था कि करीब 4 किलोग्राम वजन की ये मूर्ति 80% के करीब सोने से बनी है। तो वहीं इस पूरे मामले का खुलासा तब हुआ जब पुलिस प्रशासन के ही होश उड़ गए। मामले में हांसी CIA-2 इंचार्ज समेत 8 पुलिसकर्मियों पर धोखाधड़ी और कई संगीन धाराओं में केस दर्ज हुआ है।
जो मूर्ति वाला जो मामला चल रहा है उसी संबंध में ही हमारे एडीजीपी साहब के आदेश पे हमारे जो CIA-2 इंचार्ज हैं नितिन, पीएसआई नितिन और कुछ अन्य मुलाजिम हैं, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है विभिन्न धाराओं के तहत।
कितने कर्मचारियों पे सर मामला दर्ज है?
ये टोटल 8 हैं। एक नितिन है, बालकिशन है सब इंस्पेक्टर, एसआई सजन है, एसआई सुरेश है, HC Ravinder, EHC Jagvinder, EHC Vijay और कांस्टेबल सुनील।
तो किसकी शिकायत पे और किन किन धाराओं में सर मामला दर्ज है?
ये अपने उस पर एडीजीपी साहब ने इसकी जांच करवाई थी और उससे एडीजीपी साहब ने आदेश किए थे, फिर हमने अपने तरफ से मुकदमा शिकायत करता बबलू।
तो क्या कुछ कहा गया सर कंप्लेंट में?
कंप्लेंट में उसने पहले आईजी साहब के दरख्वास्त दी थी कि भाई CIA-2 वालों ने हमारी मूर्ति रख ली और हमारे साथ मारपीट करी।
डीएसपी विनोद शंकर ने बताया है कि मूर्ति मामले में हांसी सिटी थाने में CIA-2 इंचार्ज सहित 8 पुलिसकर्मियों के तहत विभिन्न धाराओं में मामला दर्ज किया गया है। उन्होंने बताया कि एडीजीपी श्रीकांत जाधव को शिकायत देने वाले बबलू की शिकायत पर मामला दर्ज किया गया है और मामले की जांच की जा रही है। हांसी से संदीप सैनी, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।